Hello and welcome my dear soul family. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में खुश होंगे और अपनों के साथ सुरक्षित होंगे। आज होने वाली है कि आपके पर्सन जो है वो नेक्स्ट एक्शन क्या लेंगे, आने वाले कुछ टाइम में, अगले कुछ घंटों में आपके पर्सन क्या सोचने वाले हैं और उनकी तरफ से आप क्या एक्शन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आइए शुरू करते हैं आज की रीडिंग। सबसे पहले ये बोलना चाहूँगी कि अगर आपने इसका पार्ट वन नहीं देखा है तो इस वीडियो के बाद जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया रहेगा, उसमें जाकर आप पार्ट वन देख सकते हैं, जिसमें कि आपको पता चलेगा कि उनकी करंट फीलिंग्स क्या है। आइए शुरू करते हैं आज की रीडिंग। अपने पर्सन का नाम लेते रहिए। एंजल्स हमें बताइए मेरे व्यूअर्स के पर्सन नेक्स्ट एक्शन कब लेने वाले हैं, क्या होगा इनका नेक्स्ट एक्शन। ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन इस वक्त रो रहे हैं, किसी बात को लेके वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं और उनकी परेशानियां जो हैं उनकी बढ़ती जा रही है, कम होने का नाम नहीं ले रही है। ये पर्सन चाहते हैं कि उनके पास कोई ऐसा फ्रेंड हो या कोई तो एक ऐसा इंसान हो जो उनका अपना हो, जिससे ये बातें जो हैं अपनी शेयर कर सके, दिल की जो फीलिंग्स है वो बयान कर सके। लेकिन इस वक्त इनके पास अभी कोई भी नहीं है। इस समय पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन की जो इमोशंस है वो बहुत ज़्यादा हाई हैं और हो सकता है कि वो अक्सर रात को ड्राइव करते हों। हो सकता है बहुत लोगों से रेजोनेट नहीं भी हो, बट हो सकता है कि इनकी खुद की गाड़ी है या ड्राइविंग वाले बिजनेस में है या कार से या फिर ऐसे ही रिलेटेड कुछ तो है, व्हीकल से रिलेटेड हो सकता है, या फिर उनके पास उनकी गाड़ी हो जहाँ पे ये लॉन्ग ड्राइव पे चले जाते हैं जब जब ये उदास फील करते हैं। जी, इस समय आपके पर्सन बहुत ज़्यादा थके हुए महसूस कर रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि ये किसी चीज़ पे काफ़ी लंबे समय से काम करने की कोशिश कर रहे हैं और इनके लाइफ में अभी कोई एक चैप्टर है जो रिसेंटली ओवर हुआ है, लेकिन ये अपनी लाइफ से पूरी तरीके से संतुष्ट नहीं दिख रहे हैं। सेटिस्फैक्शन इनकी लाइफ में नहीं है। ऐसा लग रहा है कि पिछले कुछ समय में इन्होंने बहुत सारे बदलाव लाए हैं अपने अंदर। ऐसा हो सकता है कि अपनी हेल्थ पे या डाइट पे बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। हो सकता है ये फिटनेस में भी हों। आप बखूबी जानते होंगे, अगर ऐसा है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो का जो पार्ट वन है, उनकी करंट एनर्जी, उसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। इस वीडियो के बाद आपको वो वीडियो ज़रूर जाके देखनी है ताकि आपको पूरी कहानी समझ आए। ठीक है, क्या हो सकता है उनका नेक्स्ट एक्शन?
क्या हो सकता है उनका नेक्स्ट एक्शन? देखिए, तकलीफ बढ़ गई है। मुझे ऐसा लगता है आने वाले 24 या 38 घंटे में आपके पर्सन के अंदर टेम्पटेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। ये देखिए लॉ कैसे फ्लिकर हो रही है। बहुत ज़्यादा उनके अंदर ना वो कसक सी बढ़ जाएगी, बहुत तड़प से जाएंगे वो आपको देखने के लिए। यहाँ पे बात करने की भी बात नहीं है, वो आपको एक बार देखना चाहते हैं। मुझे ऐसा लगता है जब आप दोनों की बातचीत बंद हुई थी तो आप दोनों के मन में एक दूसरे के लिए बहुत ज़्यादा सवाल थे। ये जान के आप हैरान हो रहे होंगे कि आपके मन में जो सवाल है कि उन्होंने आपसे बातचीत क्यों बंद कर दी, वो चीज़ तो जायज़ है, लेकिन उनके मन में आपके लिए क्या सवाल हैं, ये चीज़ आपको जानने का मन है। तो मैं बता दूं, आपके दोनों के बीच में बहुत सारे लोग यहाँ पे शामिल होते हुए नज़र आ रहे हैं। ये कहानी सिर्फ आपकी उनकी नहीं है, दो लोग नहीं, दो से ज़्यादा लोग यहाँ पे शामिल हैं जिनका बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट रहा है आप दोनों के रिश्ते में। मुझे ऐसा लगता है कि आप दोनों के अलग होने के बाद बहुत लोगों को बहुत तरीके की खुशी महसूस हुई है और ऐसा लग रहा है कि जो आपके पर्सन हैं अपनी सारी बातें उनसे शेयर किया करते थे, जिसकी वजह से बहुत लोग आप दोनों के रिश्ते के बारे में बहुत सारी डिटेल्स जानते हैं। तो उन्होंने ही आपके पर्सन को बहुत सारी चीज़ें बताई हुई हैं आपके बारे में, और कहीं ना कहीं दोनों की बातचीत बंद थी तो आपके पर्सन ने उन बातों पर विश्वास भी किया है आपके बारे में। तरह तरह की बातें आपके पर्सन को बताई गई जस्ट कि उनको भड़काया जा सके। तो कहीं ना कहीं आपके पर्सन को ऐसा बताया गया है कि आपने भी उनका साथ इसलिए छोड़ा या फिर आप अब तक इसलिए नहीं आए हैं क्योंकि आपकी लाइफ में भी इस समय कोई और है और आप आपने अपने पार्टनर से सच्चा प्यार नहीं किया था। कुछ इस तरीके की बातें होती हुई मुझे अभी नज़र आ रही हैं। आपके पर्सन आपसे फ़ोन पे या फिर मैसेज में बात करने की कोशिश नहीं करेंगे, वो आपसे डायरेक्टली मिलना चाहेंगे। पहले तो ये पर्सन बहुत ज़्यादा अवॉइड करते थे मिलना, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप इनको कहीं दिख गए जाते हुए, आप कोइंसिडेंटली अगर टकरा गए तो ये आपसे मिल के बात ज़रूर करेंगे और ये ऐसे बात करेंगे कि जैसे कि कुछ हुआ ना हो। आपको ऐसा लगेगा कि अगर ये पर्सन पहले की तरह मुंह मोड़ के चले जाएंगे या फिर नज़रें चुरा के भाग जाएंगे, ऐसा नहीं है। इनमें बहुत सारी चीज़ें आई हैं, इनमें बहुत सारे ट्रांसफॉर्मेशन आया है। लेकिन अब वो एक चीज़ मैं देख रही हूँ जो बहुत ही ज़्यादा शॉक कर देने वाली है, कमाल की है, कि आप दोनों के बीच में इतना सब कुछ होने के बाद भी ना मुझे कहीं ना कहीं कड़वाहट नहीं दिख रही है। ऐसा लगता है कि दोनों के बीच में जो कनेक्शन है वो अभी इतना ताज़ा है, इतना फ्रेश है कि जब आप दोनों मिलेंगे तो ऐसा लगेगा वो प्यार जो है ना एकदम से ज़िंदा हो गया।
आप उनसे मुंह नहीं मोड़ पाएंगे, ये चीज़ तो तय है, लेकिन वो भी आपसे नज़रें नहीं चुराएंगे। मैं देख रही हूँ इस रिश्ते का जो खात्मा हुआ है वो उनकी तरफ से हुआ है, आपकी तरफ से कोई चीटिंग वाली बात यहाँ पे मुझे नहीं नज़र आ रही है। बहुत लोगों को रिश्ता टूटने के बाद पता चला है कि वो उस टाइम पे किसी और से बात कर रहे थे, लेकिन वो चीज़ वो आपको बताते नहीं थे। ये चीज़ आप दोनों के अलग होने के बाद पता चली है आपको। अगले 24 से 38 घंटे में आपको अपने पार्टनर की तरफ से कुछ मैसेज ज़रूर मिलेगा। आप नोटिस कीजिएगा, आपको काफ़ी दिनों से एंजल नंबर्स दिख रहे हैं। अगले 24 या 38 घंटे में अगर आपको कोई भी रिपीटिंग नंबर्स दिखे या एंजल्स दिखे या फिर आपको पहले से भी कोई दिख रहे हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे ऐसा लग रहा है कि एंजल्स भी आपको ना उनके बारे में बहुत कुछ बताना चाहते हैं। नंबर्स पे ध्यान दीजिएगा, साइंस पे ध्यान दीजिएगा, सिंक्रोनिसिटी पे ध्यान दीजिएगा, आपको बहुत कुछ सिग्नल्स के थ्रू पता चलने वाला है। क्योंकि अगर आपके पर्सन आपसे सडनली मिलने वाले होंगे तो हो सकता है कि आपको आजकल वो सपने में बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, या फिर हो सकता है कि रह रह के उनकी यादें बहुत ज़्यादा आ रही है। आप दोनों हो सकता है एक दूसरे को कोई सॉन्ग डेडिकेट करते हो, वो आपको सडनली सुनाई देने लगता है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपके मन में आपके पर्सन को लेके वो जो कड़वाहट है वो धीरे-धीरे दूर होती जा रही है। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर। ऐसा भी लग सकता है कि आप कभी बैठे हो और आपको अपने पर्सन का ख्याल आ जाए, जबकि आप ये चाहते नहीं थे और आपके साथ ऐसा होता जा रहा है। आप यही सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है। ऐसा इसीलिए हो रहा है कि वो भी सामने से आपको याद करें। देखिए, वैक्स एक जगह इकट्ठी हो रही है, जिसका मतलब साफ है कि आपके जो पर्सन हैं वो कहीं ना कहीं आपके ऊपर उनका जो है दिमाग अभी स्टक हो रखा है, कहीं और किसी के पास जाके ये बात नहीं कर पा रहे और किसी और चीज़ में अभी कंसंट्रेट भी नहीं कर पा रहे हैं। ये आपको एक बार देखना चाहते हैं और आपसे मिलना चाहते हैं और इसी रिगार्डिंग ये किसी से बात करना चाहते हैं, किसी से एडवाइस लेना चाहते हैं, लेकिन इनको अभी कोई दिख नहीं रहा है क्योंकि इनके अकेले की बस की बात नहीं है, क्योंकि इनको हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं आपके पास आने की। क्योंकि देखिए, जो गलती करता है ना उसको बखूबी पता होता है, वो भले ही उस चीज़ को कबूले ना, लेकिन उनको अच्छी तरीके से पता होता है कि उन्होंने क्या किया है और किस वजह से रिश्ता टूटा है। तो वो कितना भी झूठ बोल लें, उनके नज़र में वो अच्छे तरीके से जानते हैं कि जो रिश्ता टूटा है उनकी तरफ से टूटा है और कहीं ना कहीं उन्होंने प्रायोरिटी जो है अपने रिश्ते को ना दे के थर्ड पार्टी को दिया है, जिसकी वजह से इनको थर्ड पार्टी की प्रेशर में आके और उनके बहकावे में आके उनकी बात मानी। लेकिन वक्त के साथ साथ उनको ये चीज़ क्लियर हो गई कि ये जो था इनका बहुत बड़ा गलत डिसीजन था, क्योंकि आज भी आपकी याद उनको बखूबी आती है। और दूसरी बात ये कि आपको भुला दिया है उन्होंने, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है। जाके जल्दी से इसका पार्ट वन देख लीजिएगा, उनकी करंट फीलिंग्स कोई भी व्यूअर मिस ना करे। वीडियो अगर रेजोनेट हुई हो तो प्लीज़ लाइक करके कमेंट करके ज़रूर जाइएगा।
इस समय क्या हो रहा है? खाली खालीपन है उनकी लाइफ में, खालीपन सा है। लगता है क्या ये ज़िंदगी अकेले बितानी पड़ेगी या किसी और से शादी हो जाएगी। अगर ऐसा हुआ तो उनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगी। जो जगह दिल में वो आपको दे चुके हैं वो जगह किसी और को देना बहुत ज़्यादा मुश्किल है उनके लिए। हर किसी के साथ ये अपनी फीलिंग्स को शेयर नहीं कर पाते क्योंकि ये इंसान बहुत ज़्यादा इंट्रोवर्ट है। एक बार किसी के सामने ओपन अप हुए तो उसको ही वो अपने पास हमेशा रखना चाहते हैं। एक चीज़ और मैं यहाँ पे देख रही हूँ, ये जो आपके पर्सन है उन्होंने आपको बहुत ज़्यादा ना अपने बारे में पर्सनल बातें बताई हुई है, ठीक है। तो ये और भी बहुत सारी चीज़ें आपसे शेयर करना चाह रहे हैं, लेकिन इस समय आपके ना होने के कारण ये बहुत ज़्यादा अभी दुखी हो रहे हैं, क्योंकि reading की शुरुआत हुई थी इस समय बहुत दुखी हैं, आपको याद कर रहे हैं, रो रहे हैं, अकेले में ये टाइम स्पेंड करना पसंद कर रहे हैं इस समय। I hope ये reading आपसे रेजोनेट कर रही होगी। अगर हाँ तो प्लीज़ वीडियो को प्यार दे के ज़रूर जाइएगा। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए God bless you and love you all.